जी।
हेलो, अस्सलाम वालेकुम रफ़ीक भाई।
जी जी, वस्सलाम अला मन इत्तबा हुदा।
हाँ, मैं ये कह रहा था वसीम भाई, अब मैं जो जो आपसे पूछूंगा आप सिर्फ मेरे भाई सच कहेंगे और सच के सिवा कुछ नहीं कहेंगे, ठीक है?
जी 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 बिल्कुल। जी
आपने farooqkhanrazvi साहब से जो बात की कॉल पे और आपने उनसे सवाल पूछा, वो ऑडियो अब्दुल्ला तोतला, जिसको आप अब्दुल्ला साहब कहते हैं, उसने आपसे पूछ के अपलोड की है या बिना पूछे अपलोड कर दी?
जी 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 जी, मुझसे नहीं पूछा गया, मुझे तो मालूम भी नहीं था। तो जब आप बोले कि अचानक जब आप बोले तो मैं खुद चौंक गया कि मैं बोला वो मैं आपको पूछा नहीं कि वो ऑडियो आप कहाँ सुने जब मैं बात किया तो आप बोले अरे वो उसने फला शख्स ने तो अपलोड किया है। तब मैं उनके चैनल पे देखा तो अपलोड था।
तो जो अब्दुल्ला तोतला है, जिसको आप अब्दुल्ला साहब कहते हैं, वो आप ही के शहर का है, मुंबई का है?
जी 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 जी, यही करीब में ही रहते वो भी, मुलाकात नहीं हुई कभी, लेकिन यही करीब में हमारे इधर ही।
अच्छा अच्छा, उनके एरिया का नाम क्या है आपको पता भी है?
जी ये तो बताए कई बार, मेरे ध्यान से यही करीब ही में है, 10 मिनट लगता हम लोग इधर से। जैसे हम लोग है बांद्रा में तो वो रहते, ये समझ लो उनका है यही मरीन लाइन, यही साइड रहते हैं। कितना भी दूरी होगा तो 10 मिनट से ज्यादा नहीं लगेगा हम लोग के इधर से।
तो बांद्रा से 10 मिनट की दूरी पे क्या पड़ता है?
उनका जैसे वो कहीं भी अगर रहते हो 10 से 15 मिनट हम लोग के इधर बाइक से लगेगा, उससे ज्यादा नहीं लगेगा।
तो उसने अपने बारे में आपको मतलब कुछ बताया कि वो क्या काम करता है, क्या करता है?
देखो उनकी नहीं, ये उनकी मेरी मुलाकात एक सोशल नेटवर्क पे हुई है,
अच्छा
ये सोशल मीडिया पे उनकी मेरी, फारूक भाई की, राहिल भाई की, ये सब मेरी मुलाकात इन लोगों से मुलाकात नहीं हुई है, सिर्फ ये सोशल मीडिया के जरिए जान पहचान है।
अच्छा अच्छा, आपको ये सब लोग अच्छे लगते हैं या आपको हम अच्छे लगते हैं?
देखिए भाई मुझे क्या है इल्म मेरे पास वही, हाँ
नहीं, मतलब बातचीत करने के अंदाज में वो आपको सबसे अच्छा कौन लगता है, ईमानदारी से बताइएगा। यहाँ पे कोई barelvi, कोई ahlehadees, कोई deobandi नहीं है।
ये देखा हूँ आप, हाँ जी जी हाँ ये देखा हूँ, बात करने का तरीका है आपको, बात आप कभी मुझसे उल्टी सीधी नहीं की हो। यही मुझे तकलीफ हुई क्या आपको मेरा ऑडियो डाल दिए, उसमें कज़्ज़ाब आज़म बहुत कुछ बोले।
भाई असल में आपका ऑडियो डालने का मुझे कोई शौक नहीं था, मैं तो आपको जानता भी नहीं था।
जी जी
आपकी वॉइस ये तोतला और उसके टोले ने इस तरीके से भाई अपलोड किया, उसको शेयर किया एडिट करके कि शुरुआत में आपकी वॉइस है और आप उसमें बोल रहे हैं कि मुझे affukhan ने जान से मारने की धमकी दी, मुझसे कह रहा है कि बोरियां भर भर के पैसा दूंगा, मुझसे कह रहा है अपनी बहन बेटियों से शादी करवा दूंगा, तुम ahlehadees बन जाओ, और मुझे मतलब धमकियां दे रहा है, जबरदस्ती कर रहा है, लेकिन मैं पैसे की लालच में नहीं आऊंगा और मैं अपना दीन कभी नहीं छोड़ूंगा।
अच्छा अच्छा। हाँ हाँ।
और उसके आगे जो आप और हमारी ईद वाले दिन बात हुई थी, जब आपने अब्दुल्ला तोतले को कॉन्फ्रेंस पे लेके हमसे बात करवाया था और उसने कितनी मतलब गंदी गंदी गालियां दी थी, तो मैंने आपसे कहा था कि भाई रफीक भाई आज तुम हमें फोन करना और ये ऐलान कर देना कि affukhan भाई हमारा उस्ताद है और हम उसके चेले हैं, आज से दीन हम affukhan से सीखेंगे।
जी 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 जी
और हमने आपसे कहा था ये जो बातिल अकीदा है इसको छोड़ दीजिए और अहले सुन्नत ahlehadees बन जाइए, आपको इज्जत दौलत और शोहरत आपको तीनों मिलेगी, अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपको तीनों देगा।
जी जी
तो इस तरीके से इतनी ऑडियो को उसने शेयर किया और लोग मेरे पास फोन करने लगे कि यार तुम पैसा देके लोगों को ahlehadees बनवा रहे हो, तुम उसको धमकी देते हो कि ahlehadees बन जाओ वरना तुमको मार दूंगा।
जी
तो मजबूरी में मुझे अपना दिफा करने के लिए वीडियो बनाना पड़ा, वरना मेरे को कोई शौक नहीं है। अब इन लोगों ने क्या किया, आप हो सीधे साधे बेचारे, आप पहले deobandi थे, उसके बाद आप गए सऊदी अरब तो आप बन गए ahlehadees, फिर वापस इंडिया आए तो आपको इन मतलब बरेलवियों ने उलझा लिया।
जी
इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ भाई, आप इस फितने में ना पड़िए, आपको इल्म हासिल करना है, आप मेरे पास फोन करो, जो पूछना है जो सवाल है, इंशाअल्लाह आपको गंदे से गंदा और खतरनाक से खतरनाक सवाल करना है, आपको जितना कुछ उल्टा सीधा बोलना है बोलिए, मैं हर सवाल का जवाब देने को तैयार हूँ।
जी जी जी। अच्छा, एक मतलब नहीं, उल्टा सीधा क्यों बोलूंगा? देखिए मैं क्या, मुझे दीन इस्लाम का मालूम है मुझे।
नहीं, जैसे मान लीजिए कोई आपके दिल में ये सवाल है कि अरे तुम लोग तो अहले खबीस हो, वहाबड़े हो, तुम लोग वली की शान में तौहीन करते हो, ये करते हो वो करते हो, अगर इस तरीके से भी अगर आपको सवाल करना है तो भी आप सवाल कीजिए, इंशाल्लाह मैं आपको जवाब दूंगा।
देखिए अच्छा, देखिए एक मसला, नहीं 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 जी। देखिए मुझे, जी जी, देखिए एक सवाल ये लोग से पूछ, मैं तो पढ़ा लिखा हूँ कि नहीं, मैं तहकीक करूँ तो मैं इन लोगों से सुना हूँ, अब अल्लाह उसका रसूल बेहतर जाने की सही है झूठ है कि इनके अकाबिरों ने लिखा है कि बहन से निकाह करना जायज़ है।
जी जी
मैं तो माना तो नहीं, लेकिन इसके लिए मैं तहकीक करना चालू किया हूँ कि वाकई ये लिखा गया है या मतलब hadees मकतब फ़िक्र में।
देखिए, माँ से निकाह करना या बहन से, भाई
नहीं नहीं, माँ से नहीं, बहन से बोला गया सही।
वही मैं आपको बता रहा हूँ, माँ से निकाह करना या बहन से निकाह करना ये शरीयतन हराम है।
जी जी
ये हम कह रहे हैं अपने पूरे मेरे भाई होशो हवास में, और अल्हम्दुलिल्लाह हम जिंदा हैं।
जी
अब अगर किसी मेरे भाई आलिम दीन ने, ठीक है, सालों पहले अगर ये मसला उतार दिया कि हाँ बहन से शादी करना जायज है, तो अब ये देखना पड़ेगा कौन सी बहन।
जी जी
भाई कोई दूर की भी तो बहन हो सकती है।
जी
क्या मेरे भाई दूर के चाचा हैं, उनकी मेरे भाई बेटी है, तो वो भी मेरी कहीं ना कहीं रिश्ते में बहन हुई, मेरी कजन हुई, जो मेरी दूध शरीक बहन नहीं है डायरेक्ट भाई
जी हाँ हाँ, ये भी बात है।
वो डायरेक्ट हमारी माँ की औलाद नहीं है। तो भाई जाहिर सी बात है, अगर मेरे दूर के चाचा हैं, हालांकि सगे चाचा भी नहीं है, दूर के चाचा हैं, मैं उनको बचपन से चाचा बोल रहा हूँ, अंकल बोल रहा हूँ, और उनकी बेटी का अगर मुझसे मेरे भाई निकाह हो जाता है, तो भाई इस मसले पे अगर किसी ने जवाब दे दिया कि हाँ बहन से निकाह करना जायज है, तो अब इसके ऊपर क्या हम लोगों को मतलब गालियां देने लगे?
जी हम्म हम्म
लेकिन अब जिन्होंने ये बात बताई वो तो मेरे भाई सब जाहिल है।
अच्छा अच्छा
अब मैं आपको एक बात बता रहा हूँ, फिका hanfi की मेरे भाई किताब हिदाया, उसमें आता है किताबुल, उसका हवाला है किताबुल हुदूद, और उसके सफ़ा नंबर 228 पे आता है कि माँ से निकाह करना अगर कोई कर लेता है तो उस पर कोई हद नहीं है।
तो
अब मैं कह दूं क्या देखो तुम्हारे hanfi मसलक में तो तुम लोग अपनी अम्मा से शादी कर लेते हो, नहीं, वो पुराने लोगों ने, आलिमों ने अपनी सोच से, फहम से मसला उतार दिया कि अगर कोई माँ से निकाह करता है, चाहे जानबूझ के क्यों ना किया हो, उस पर कोई हद लागू नहीं होगी। तो अब ये मसला भाई गलत है, हम इसको नहीं मानते, लेकिन अब हम इस मसले, मतलब जो ये मसला है, इसको पकड़ के हम hanfi deobandi और hanfi barelvi को गाली देने लगे, तो ये कहाँ का इंसाफ है भाई? आप बताइए, आप बताइए।
ये तो सही है।
आज क्या कोई hanfi, चाहे वो barelvi हो चाहे deobandi हो, क्या वो अपनी माँ से भाई वो निकाह कर रहा है? आज कोई ahlehadees है, क्या वो अपनी बहन से निकाह कर रहा है?
नहीं
कोई नहीं कर रहा। तो ये वो भी जानते हैं, हम भी जानते हैं, लेकिन ये सिर्फ मेरे भाई नौजवानों को गुमराह करने के लिए, क्या देखो इनकी किताब में ऐसा है, फला किताब में वैसा है। अरे हमें किताब से क्या लेना देना भाई, हमारे लिए हुज्जत quran hadees. हाँ, अगर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया होता कि बहन से निकाह जायज है, तो हम मेरे भाई जायज समझते।
लेकिन अल्लाह के नबी ने तो ऐसा नहीं कहा। तो अब कोई आलिम कह रहा है, आलिम की बात मेरे पे गलत है तो उसको नहीं मानेंगे, उसको छोड़ देंगे। अब आलिम तो पहले मर चुका है ना, अब आलिम की जान थोड़ी ना ले लेंगे। ये समझने वाली बात है रफीक भाई। इसीलिए मैं आपसे कह रहा हूँ भाई, फितने फसाद में आपको फंसाया जा रहा है। ये अब्दुल्ला तोतला, फारूक रजा बिदती चोर, ये आपको आगे करके, ठीक है, ये आपको आगे करके अपनी रोटियां सेक रहे हैं अपने चैनल पे आपसे बात करवा के, आपका जो सीधापन है उसका फायदा उठा के अपने चैनल पे वीडियो अपलोड करते हैं, ठीक है।
अच्छा।
ये सब आपके साथ हो रहा है। आपको जितने सवाल है, जितने कंफ्यूजन है, आपको बड़े से बड़ा छोटे से छोटा जो सवाल आपके दिमाग में अटक रहा है, फंस रहा है, आप अपने इंसानी भाई से पूछो।
अच्छा।
चलो आप हमको दीनी भाई मानो ना मानो, इंसानी भाई तो मानते हो। हम लोग एक आदम की औलाद से हैं, आप हमारे भाई हो। अगर आप कहीं मेरे भाई कोई आपका फायदा उठा रहा है, आपको बेवकूफ बना रहा है, तो हमारा फर्ज है कि हम अपने दूसरे इंसानी भाई की मदद करें।
जी।
तो हम तो मदद आपकी कर रहे हैं ना। और मैंने आपकी जो ऑडियो थी सिर्फ इसलिए डाला था कि मैं रोजे से था, उसके बावजूद आपने फोन करके डायरेक्ट मेरी माँ को गाली दी, और मैंने आपसे कहा भी कि मैं रोजे से हूँ, लेकिन आप गालियां देते रहे।
नहीं देखिए, असल बात मैं ये सब सुना था तो मुंह से कि भाई इन लोगों नबी के सामने ऐसा ऐसा तौहीन करते, कुफ्र करते, नबी को गाली देते हैं, तो उसके लिए मेरे को गुस्सा मेरे को उठा, मेरे को इसके लिए गुस्सा उठा यार हमारे नबी, तो वही मैं देखो,
नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में सबसे ज्यादा तौहीन अगर आज के दौर में कोई कर रहा है तो वो है barelvi फिरका। ये मेरा चैलेंज है और जब कहे मैं साबित कर दूंगा।
तो वही मेरे को गुस्सा उठा, तो मैं एकदम गुस्से के मूड में था।
और नबी से इस सारी कायनात में सबसे ज्यादा मोहब्बत करने वाले जो आज के दौर की जमात है वो है अहले सुन्नत, ahlehadees. भाई हम नबी से मोहब्बत करते हैं, नबी की सुन्नत पे अमल करते हैं, नबी के जैसे namaz पढ़ते हैं, नबी ने bidat करने से रोका तो उससे रुक जाते हैं, नबी ने shirk करने से मना किया नहीं करते हैं, नबी का अकीदा tawheed पे था हम tawheed पे रहते हैं।
तो जैसे ये तो
नबी को तो हम फॉलो कर रहे हैं, ये barelvi तो खाली आशिक हैं।
जी, और जैसे ये मेरे को सवाल, ये सवाल है, जैसे किसी सहाबी ने तो ये नहीं कहा कि नबी मर के मिट्टी में मिल गए, आप लोग कहते हो।
भाई ये दुनिया में किसी का अकीदा नहीं है, ना barelvi का, ना deobandi का, ना अहले hadees का, ना शिया का, ना सुन्नी का, किसी का नहीं है।
मुझे अच्छा, मुझे तो ये सब
कोई नहीं मानता है कि नबी माज़ अल्लाह मर के मिट्टी में मिल गए। ये एक इबारत मेरे भाई इस्माइल दहलवी की लिखी हुई है, ठीक है। हाँ, ये उनसे जो अल्फाज होता है
जी
उसको चूज करने में उनसे चूक हो गई।
अच्छा।
उनको कुछ और बात कहना चाहिए था, लेकिन उन्होंने जो मिसाल पेश कर दी, वो शब्दों का जो चयन था वो उन्होंने गलत कर दिया।
अच्छा। हाँ
अबू दाऊद शरीफ की hadees है कि एक सहाबी होते हैं, वो एक जगह जाते हैं तो वहां पे लोग देखते हैं कि वो जो लोग हैं कौम के, वो अपने जो सरदार हैं उनको सजदा कर रहे होते हैं।
जी। अच्छा।
तो जब वो सहाबी वापस आते हैं तो वो अल्लाह के नबी से कहते हैं कि हम जहाँ पे गए थे वहां पे जो लोग थे वो अपने बड़ों को, अपने सरदार को सजदा कर रहे हैं। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि नहीं, सजदा सिर्फ अल्लाह का है। अगर मेरी उम्मत में सजदा जायज होता तो मैं औरतों से कहता कि वो अपने शौहरों को सजदा करें, लेकिन जो सजदा है वो सिर्फ अल्लाह सुब्हानहू तआला को है। और अगर तुम मुझे सजदा करोगे तो अगर मैं इस दुनिया से फौत हो जाऊं तो क्या तुम मेरी जो कब्र है क्या उसको भी सजदा करोगे? तो सहाबा कहते हैं कि नहीं अल्लाह के रसूल। तो इस hadees के बुनियाद पे शाह इस्माइल दहलवी ने एक इबारत मेरे भाई लिखी और वो समझाना ये चाह रहे थे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी एक दिन मरकर मिट्टी में मिल जावेंगे। वो ये समझाना चाह रहे थे। उनका अकीदा ये नहीं था कि नबी माज़ अल्लाह मर के मिट्टी में मिल गए।
नहीं, ये तो फिर इतना जुमला खराब नहीं, जुमला फिर भी तो खराब है ना, वही कि नहीं?
वही तो मैं कह रहा हूँ, जुमला गलत है।
तो तौहीन वाला, तौहीन वाला जुमला ये तो।
वही तो मैं कह रहा हूँ मेरे भाई, जुमला गलत है।
जी जी जी
हम जुमले की ताईद हम नहीं कर रहे हैं।
जी
नबी मरकर मिट्टी में मिल ही नहीं सकते। क्यों?
जी
क्योंकि हमारा अकीदा ये है कि अंबिया अलैहिस्सलाम की जो बॉडी है, जिस्म है, जो उनका शरीर है, उस पर कब्र की मिट्टी हराम कर दी गई है।
जी जी बिल्कुल।
किसी मिट्टी की इतनी ताकत ही नहीं है कि मेरे नबी प्यारे आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो बॉडी है उसको कोई मिट्टी सड़ा पाए, गला पाए, खराब कर पाए।
जी
तो मिट्टी में कभी अंबिया अलैहिस्सलाम माज़ अल्लाह मिल ही नहीं सकते मर के, ठीक है। लेकिन वो समझाना कुछ और चाह रहे थे, बोल उन्होंने कुछ और दिया।
जी। अच्छा।
जैसे एक मेरे भाई quran की एक आयत है, उसका तर्जुमा लोग करते हैं कि उन्होंने चाल चली और अल्लाह ने भी चाल चली। अल्लाह सबसे माहिर वो है, चालबाज है।
अच्छा।
अब माज़ अल्लाह ये जो अल्फाज है अल्लाह के ताल्लुक से कि अल्लाह माज़ अल्लाह चालबाज है, ये नहीं करना चाहिए। लेकिन आला हजरत ने इसका तर्जुमा किया जो मकर है, ठीक है, उसका तर्जुमा किया खुफिया तदबीर, तो ये अच्छा तर्जुमा है।
हम्म। जी।
लेकिन अब अगर किसी ने इसका माना कर दिया उन्होंने मकर किया, अल्लाह ने भी मकर किया और अल्लाह मकर करने में सबसे माहिर है, तो ये तर्जुमा थोड़ा अच्छा नहीं लग रहा है।
हम्म हम्म
ठीक है, इससे तौहीन मतलब पता चल रही है। इसी तरीके से उन्होंने चाल चली, अल्लाह ने भी चाल चली, और अल्लाह सबसे माहिर है चालबाजी में, तो ये भी मेरे भाई सही नहीं है, इसमें तौहीन लग रही है। तो इस तरीके से अल्फाजों का जो चयन होता है उसमें उनसे तौहीन हो गई है।
हम्म,
अकीदा दुनिया में ये किसी का नहीं है कि माज़ अल्लाह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मर के मिट्टी में मिल गए। ठीक है, ये खाली धोखा दिया जाता है।
जी।
और क्या कंफ्यूजन है आपकी?
बस यही यही पूछना था, या और कुछ तौहीन बताया गया कि ये लोग गुस्ताखी करते हमारे नबी की शान।
भाई जिसको ये लोग गुस्ताखी कहते हैं ना, वो एक्चुअल में गुस्ताखी हमारी है ही नहीं।
जी।
शाह इस्माइल दहलवी, बाज लोग उनको कहते हैं कि वो ahlehadees थे, बाज लोग उनको कहते हैं कि वो deobandi थे। तो वो जो इंसान है, शख्सियत है, वो साबित ही नहीं है कि वो पूरे तौर से थे क्या, वो ahlehadees थे या वो deobandi थे।
हम्म
तो ऐसे शख्स की इबारतों को हमारे सर पे काहे के लिए डालना।
तो
और दूसरी चीज, मान भी लिया जाए कि भाई वो ahlehadees थे, मान भी लिया जाए, तो भी भाई हमें पानी पी पी के गालियां देते हैं कि गैर muqallid, गैर muqallid, गैर muqallid.
हम्म हम्म
तो जब हम गैर muqallid हैं तो किसी आलिम के कौल को हमारे ऊपर क्यों पेश कर रहे हो भाई? हम उसके muqallid थोड़ी ना है।
हम्म हम्म,
हाँ, muqallid अगर होते तो हमारे आलिम के कौल पेश करते, तो मजबूरी थी कि भैया उनका बोझा सर पे लादना रहता। हम तो गैर muqallid है ना उनके हिसाब से। तो फिर हमें मेरे भाई जो बात quran hadees में है वो हमारे लिए हुज्जत है। और भाई मैं फिर आपसे कह रहा हूँ, ये सब आपको बेवकूफ बना रहे हैं, आप इनका साथ छोड़ दीजिए। बाकी आपको barelvi बनना है, आप आराम से barelvi रहो, कोई मुश्किल नहीं है। ठीक है।
जी।
तो आज के बाद आप ये अब्दुल्ला तोतले का साथ छोड़ दोगे ना?
अच्छा ठीक।
नहीं, ईमानदारी से बताइए, कोई इसमें धोखा नहीं।
अच्छा ठीक।
अगर आपको उसका साथ देना है तो फिर मेरी बात आप मेरे भाई नोट कर लो, इस दुनिया और आखिरत दोनों में मेरे भाई जलील आपको होना पड़ेगा, क्योंकि ये तोतला सिवाय आपको गाली के, धोखेबाजी के, 420 का आपको कोई काम भाई वो नहीं सिखाएगा।
हाँ। ठीक।
हेलो,
हाँ सुन रहा हूँ।
अच्छा ये बताइए,
अच्छा।
मेरे एक गांव में एक चाचा हैं,
अच्छा।
मैं उनको बचपन से चाचा कह रहा हूँ,
अच्छा।
और उनकी बेटी हमें मान लीजिए पसंद आ गई।
हम्म।
अब मैं उनको चाचा कह रहा हूँ तो उनकी बेटी मेरी कहीं ना कहीं बहन लगी ना।
हम्म।
अब मैंने किसी आलिम के पास गया और मैंने उनसे पूछा मसला कि आलिम साहब, एक दूर के मेरे चाचा हैं, मैं बचपन से उनको चाचा कह रहा हूँ, और उनकी बेटी से क्या मेरा निकाह हो सकता है?
हम्म।
हालांकि वो मेरे को भाई कहती है, मैं उसको बहन मानता हूँ, लेकिन अब ठीक है, निकाह क्या मैं कर सकता हूँ कि नहीं?
हम्म।
तो उस आलिम ने अगर कह दिया कि हाँ, मतलब जो बहन है उससे निकाह करना जायज़ है, तो क्या उसकी बात ये मतलब गलत हो गई?
हम्म। हम्म।
आप बताओ।
नहीं, इधर तो ये गलत नहीं है क्योंकि वो दूर के है ना, सगी तो नहीं।
अगर आलिम के सगी बहन से निकाह करना जायज़ है तब तो गलत है ना।
नहीं नहीं, तो ये गलत। हाँ ये गलत।
लेकिन अब वो कोई दूर के चाचा हैं, गांव में हमारे पड़ोस में रहते थे, बचपन से उनकी गोद में हम खेले, उनको चाचा चाचा कहते थे। अब अगर भाई हमारे अब्बा ने उनकी बेटी से हमारी शादी तय कर दी तो बहन से निकाह जायज हो गया ना, लेकिन सगी बहन तो नहीं है ना।
हम्म।
ऐसे तो हर दीनी औरत हमारी बहन है।
नहीं नहीं। हम्म।
islam में आदम की जो औलाद है तमाम आपस में भाई बहन है।
हम्म,
और इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपनी बीवी को कहा था कि ये मेरी बहन है। आप समझ रहे हैं?
जी।
जब जो बादशाह था जालिम, उसने जब पकड़ लिया और जब उनकी मतलब जो भाई वो नियत थी खराब हो गई इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बीवी के ऊपर, तो उन दोनों को जब पकड़ा गया तो बादशाह ने पूछा कि जो ये औरत है, लड़की है, ये कौन है तुम्हारी?
जी। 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 जी।
तो अगर इब्राहिम अलैहिस्सलाम कहते कि ये मेरी बीवी है, तो बादशाह उनको मेरे भाई या तो जेल में डाल देता और या तो उनको कत्ल कर देता और उनकी बीवी को छीन लेता। तो उन्होंने एक हिकमत के तहत कहा कि ये हमारी बहन है।
हम्म।
अब क्या माज़ अल्लाह कोई ये कह सकता है अरे इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने तो अपनी बहन से निकाह कर लिया, तौबा तौबा? नहीं, वो दीनी, उनके दिल में नियत क्या थी कि ये मेरी दीनी बहन है, दीन की निस्बत से, लेकिन एक्चुअल में भाई ये मेरी सगी बीवी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
आई बात समझ में?
जी।
मेरी जो बीवी है उससे शादी से पहले वो मेरी भाई वो कौन थी? वो मेरी दीनी बहनी तो थी। भाई आपकी शादी हुई कि नहीं?
नहीं अभी नहीं।
अच्छा, तो जिससे आपकी शादी होगी वो निकाह होने के बाद आपकी बीवी आपकी बनेगी ना, निकाह से पहले तक तो भाई वो आपकी दीनी बहनी रहेगी ना।
जी जी। हम्म।
अब कल को कोई कहता है अरे ये देखो यार ये रफीक barelvi ने तो मतलब अपनी बहन से शादी कर ली, तौबा तौबा। तो भाई मसला समझना पड़ता है।
हम्म।
लेकिन लोग क्या करते हैं, इबारतों से मेरे भाई मैच खेलते हैं और मैच खेल के सामने वाले को जो इबारत का जो मेरे भाई मेन मुद्दा है वो बता देते हैं और उसका जो मकसद है वो नहीं बताते हैं।